लेखा सास्त्र कक्सावारा अध्याय पांच कम्पनी लेखे अंसो एम रिन पत्रों का निर्गमन सी नमस्कार मित्रो मैं रामावतार बटुक आपका स्वागत करता हूँ मैं एक स्वेपाठी विद्यारती हूँ मैं इस परकार पढ़ता हूँ जिससे मुझे 70% से अधीक याद हो जाता है प्रश्ण एक प्रीमियम पर अंसों का निर्गमन क्याग है उत्तर जब अंसों को उनके अंकित मुले से अधीक पर निर्गमित किया जाता है तो ये प्रीमियम पर अंसों का निर्गमन कहलाता है प्रेशन 2 परीमियम पर अंसों के नीर्कमन का एक उधारण दीजिए उत्तर जैसे रुपे 10 वाले संता अंसों का नीर्कमन रुपे 14 पर 13 की दरपर करना यहाँ 14 बाकी 10 भराबर रुपे 4 पर 13 पर 1 पर यम्यम कहा जाएगा प्रश्न तीन प्रीमियम का लेखा किस इस्तर पर किया जाता है उत्तर प्रीमियम का लेखा आवेंदन, बंटन या मांग किसी भी इस्तर पर किया जा सकता है प्रश्न तीन प्रीमियम का लेखा किस इस्तर पर किया जाता है उत्तर प्रतीभूती प्रीमियम के लिए किसी इस्तर पर किया जाता है उत्तर परती भूती प्रीमियम कमपनी के लिए पूंजी गतलाब है प्रश्न 6 परती भूती प्रीमियम को चिठे के किस भाग में दर्शाया जाता है उत्तर परती भूती प्रीमियम को चिठे के समता एम दाईत्व भाग में दर्शाया जाता है प्रश्ण साथ पर्ति भूति प्रीमियम को चिठे में किस सिर्षक से दर्षाया जाता है उत्तर अंसधारियों के कोष सिर्षक से दर्षाया जाता है प्रश्ण आठ पर्ति भूति प्रीमियम को चिठे में किस उप सिर्षक से दर्षाया जाता है उत्तर संचय एम आधिक के उपसिर्शक से दर्शाया जाता है प्रेश्ण नो पर्ति भूति प्रीमियम को चिठे में किस रूप में दर्शाया जाता है उत्तर पर्ति भूति प्रीमियम संचय के रूप में दर्शाया जाता है प्रश्ण 10. कम्पनी अदिनियम की दारा 52-1 के अनुसार परती भूतियों के निर्गमन पर प्राप्त प्रीमियम की राशी कहां जमा की जाती है उत्तर परती भूती प्रीमियम खाते में जमा की जाती है प्रश्ण ग्यारा भारतिय कंपनी एदिनियम 2013 की दारा 52 के अनुसार परती भूती प्रीमियम का प्रियोग किन कारियों में किया जाता है उत्तर एक सदस्चन को पूर्ण परदत अंस निर्गिमित करने के लिए 2. कंपनी के प्रारंबिक वेयों को एप लिखित करने में 3. अंसों या रिन पत्रों के निर्गमन वेय या दिये गए कमिशन या रिन पत्रों पर दिये गए बट्टे को अप लिखित करने में 4. कंपनी के किसी भी सोधनिये पुर्वादिकार अंसों या रिन पत्रों के सोधन पर देई प्रीमियम का परबंद करने में 5. अपने अंसों को क्रिय करने में प्रश्ण बारा अंसों का न्यूंतम अविदान किशे कहते हैं 5. उत्तर जब एक कंपनी को प्राश्टावित अंसों की तुल्णा में कम अंसों के आवेदन प्राप्त होते हैं तो उसे अलप या न्यून अविदान कहते है 7. प्रश्ण 13 अंसों के न्यून अविदान की दसा में कितने अंस बंटित किये जाते हैं उत्तर नियून अविदान की दसा में नियून तम अविदान के प्रावदानों को ध्यान में रखते हुए सामानेते परते को आवेदित अंसों के बराबर अंस बंटित कर दिये जाते हैं प्रेशन चोदा अंसों का अधी अविदान किसे कहते हैं उत्तर जब एक कम्पनी को प्रस्तावित अंसों की दुल्ला में अधीक अंस खरीदने के आवेदन पर प्राप्त होते हैं तो ये इस्तती अधी अविदान कहलाती है प्रेशन पंद्रा अधी अभिदान की इस्तती में एक कम्पनी किन तीन विकल्पों में से किसी एक विकल्प के आधार पर अंसों का अविदान कर सकती है उत्तर एक कुछ आवेदकों को फूर्ण अंस आमबंटित करना तथा ऐसे आवेदक जिने कोई अंस आमबंटित नहीं किये हैं उनकी आवेदन राशी को लोटा दिया जाता है दो समेश्थ आवेदकों को अनुपातिक आधार पर अंसों का अमबंटन करना तीन कुछ को फूर्ण तता कुछ को आनुपातिक आधार पर अमबंटन करना प्रेश्ण 16 आनुपातिक आधार पर आमबंटन क्या है उत्तर आनुपातिक आधार पर आमबंटन से आसा है उस वर्ग के कुल आवेदकों को बंटित किये गए कुल अंसों का उस वर्ग के कुल आवेदनों के अनुपात से है प्रेश्ण सत्रा आनुपातिक आदार पर आमंटन को उधारन से समझाईए उत्तर माना आर लिमिटेड ने 10,000 अंस जनता को निर्गमित किये जिनके बदले में कुल 15,000 अंसों के आवेदन प्राप्त हुए एते आनुपातिक आदार पर अंसों के प्राप्त आवेदन अनुपात कुल निर्गमित अंस बराबर 15,000 अनुपात 10,000 बराबर 3 अंपात 2 होगा परतेक 3 अंसों के आवेदकों को 2 अंस आमबंटित किये जाएंगे प्रेश्ण 18 आवेदन पर प्राप्त आधिक के राशी का परियोग किस परकार किया जा सकता है उत्तर आनुपातिक आधार पर आमबंटन की दसा में आवेदन पत्र के साथ शुकाई गई आधिक के राशी का परियोग एक सुचीबद कंपनी दुआरा इस्टोक अक्स्चेंज की अनुमती प्राप्त कर आमबंटन तथा यातना पर किया जा सकता है प्रेश्ण गुन्नीश एक गेर सुचीबद कंपनी आवेदन प्राप्त आधिक के राशी का परियोग किस परकार कर सकती है उत्तर एक गेर सुचीबद कंपनी आवेदन पर प्राप्त आधिक के राशी का परियोग आमबंटन तथा यातना राशी के समायोजन में कर सकती है प्रेश्ण बीश उलेक के अभाव में समायोजन के उपरांत सेस्धन राशी का क्या परियोग किया जा सकता है उत्तर इस्पष्ट उलेक के अभाव में आवेदन पर प्राप्त आधिक के राशी में सें बंटन पर दे राशी के समायोजन के उपरांत सेस्धन राशी अंसधारियों को वापिस लोटा दी जाती है प्रेश्ट इकीश स्वेट समता अंसों का निर्गमन क्या है उत्तर कंपनी अधिनियम दोजार तेरा की दारा दो अठाशी के अनुशार स्वेट समता अंसों से आसे ऐसे समता अंसों से है जो किसी कंपनी दोबारा अपने संचालकों या करमचारियों को बट्टे पर या रोकड के अतिरिक्त अन्य परतिफल के लिए तकनिगी जानकरी देने या बोधिक संपता के अधिकारों की परकरती के अधिकार उपलब्द कराने या उपयोगिता में पृद्धी करने के लिए जारी किये जाते हैं प्रश्ण 22 कमपनी अधिनियम 2013 की दारा 54 की वे सर्ते कौन सी है जिनके पूर्ण होने पर एक कमपनी स्वेट समता अंसों का निर्गमन कर सकती है उत्तर ए निर्गमन कमपनी दुआरा विशेश प्रस्थाव पारित कर अधिकत किया जाता हो दो विशेश प्रस्थाव में अंसों की संक्या वर्तमान बाजार मुल्ले परतिफल यदी कोई हो तता संचाल कों दुआरा करमचारियों के वर्ग जिनको ऐसे अंस निर्गमित किये जाने हैं का उलेक होना चाहिए से स्वेट समता अंसों के निर्गमन की तिथी को कमपनी को व्यवशाय करने का अधिकार प्राप्थ हुए कम से कम एक वर्ष पून हो जाना चाहिए दै यदि कम्पनी के अंस किसी माननेता प्राप्त इसकंद विपनी पर सुचीवद हो तो स्वेट समतांसों का निर्गमन से भी द्वारा इस सम्मंदवे बनाए नियमं के अनुसारी करना चाहिए प्रस्ण तेईस अधिकार अंस पुंजी किसे कहते हैं उत्तर कम्पनी की अनिर्गमित पुंजी को अधिकार अंस पुंजी कहते हैं प्रस्ण 24 एक कम्पनी को अपने व्यवशाय में व्रिद्धी या अन्यकारण से अधिक वितिय संसादनों की आवशक्ता होने पर वह क्या करती है उत्तर एसी स्थती में कम्पनी अपनी संपुन ए निर्गमित अंस पुंजी या उसके एक बाग को निर्गमित कर सकती है तथा आवशक वितिय संसादन जुटा सकती है प्रेश्ण पचीश एक अंस पुंजी वाली कम्पनी अपनी अभिदत पुंजी में व्रिद्धी के लिए कौन से निर्णे ले सकती है उत्तर एक कम्पनी अधिनियम 2013 की दारा 62 के अनुसार आतिरिक्त अंस निर्गमित करना प्रस्तावित कर सकती है दो ये प्रस्ताव ऐसे व्यक्तियों को बेजे जाएंगे जो प्रस्ताव की तिथी को कम्पनी के समता अंसों के दारक है तीन ये प्रस्ताव नोटिस के रूप में होता है चार इस नोटिस में प्रस्तावित अंसों की संक्या होती है पांच इस नोटिस में प्रस्ताव की तिथी की समय शिमा जो 15 दिन से कम नहीं होती है तथा 30 दिन से अधिक नहीं होती है छे यदि प्रस्ताव को श्विकार नहीं किया जाता है तो उसे एश्विकार मान लिया जाता है साथ जब तक अंतरनियों में कोई विप्रीत विवस्ता नए हो तो समंदिन्थ अंसदारी को किसी अन्य व्यक्ति के पक्स में परिता करने का अधिकार होता है आठ प्रस्ताव को एश्विकार करने की इस्तिती में कम्पनी का संचालन कम्पनी तथा अंसदारियों के इतों को ध्यान में रखते हुए उन अंसओं को अन्य व्यक्तियों को आमन्टित कर सकता है प्रेश्ण 26 करमचारी इस्ताक विकल्प योजना क्या है उत्तर कम्पनियों के दुआरा अपने संचालकों अधिकारियों एम करमचारियों को अपने समता अंस प्रस्लित बाजार मुले से कम मुले पर खरीदने का अधिकार देना करमचारी इस्ताक विकल्प योजना कहलाती ह ये वेक्ति अपने इच्छा अनुसार इन प्रस्ताविज अंसों को खरीद सकते हैं परेशन 27 क्रमचारी इस्टाक विकल्प योजना का उद्देश से क्या है उत्तर कमपनी द्वारा अपने संचाल को अधिकारियों एं क्रमचारियों को अंस देने का उद्देश से उनकी कारिय छमता तथा अपनात्व की भावना को बढ़ाना है परेशन 28 क्या क्रमचारी इस्टाक विकल्प योजना के अंतरकत आमबंटित अंसों को खूले वाजार में बेचा जा सकता है उत्तर एशे अंसों को आमबंटन की तीथी से एक वर्ष के अंदर खूले वाजार में नहीं बेचा जा सकता है परेशन 29 क्रमचारी इस्टाक विकल्प योजना किस नियम के अंतरकत आती है तथा इसका उद्देश क्या है उत्तर ये कंपणी अधिनियम 2013 की दारा 237 के अनुसार है इसका आसे कंपणी के संचकाल को अधिकारियों या क्रमचारियों को कंपणी के अंस बावी तीथी को पूर्व निर्धारित मुल्य पर खृदने के लिए दिये गए अधिकार या लाब के विकल्प छे है प्रश्न तीस एसक्रो या निलंब खाता क्या है उत्तर एसक्रो सब्च से आसे एक अनुबंद के तहत किसी वी निर्धिष्ट सर्थ के पूरा हो जाने तक गारंटी के रूप में तिर्थी अपक्सकार के पास जमा की गई नगदी या परतिभूतिया है सेवी के दिशा निर्धिषों के अनुसार जो कमपनी अपने अंसों का क्रिये योजना के तहत अंस वापीश खरीद रही है उसे किसी बेंग में एसक्रो खाता खोलना होता है प्रेश्ण 31 एक स्रो खाते में क्या क्या सामिल है उत्तर एक किसी व्यवशाइक बेंग में जमा रासी दो किसी व्यापारिक बेंग के पक्स में बेंग गारंटी तीन उचित मार्जिन के साथ स्विकारिय परति भूतियों का निछेप अर्थात जमा और चार उप्रोक्त एक से तीन तक का मिश्रण प्रेश्ण 33 एस क्रो खाते में कितनी रासी जमा करनी आवश्यक है उत्तर यदि क्रिय वाफसी के रूप में चुकाई जाने वाली रासी रूपए एक क्रोड से अधीक नहीं हो तो एस क्रो खाते में एसी रासी का 25 परतिसत जमा करना होता है और यदि चुकाई जाने वाली रासी 100 क्रोड से अधीक है तो अधीके का 10 परतिसत भी जमा करना होता है प्रस्ण 33 अपने अंसों की क्रेव वाफसी फूर्ण हो जाने पर एस क्रोड खाते में जमा रासी का क्या किया जाता है उत्तर एस्क्रों खाते में जमा की गई रासी या परती भूतियों को करिये वापसी पूरी हो जाने पर सेवी की आग्या से वापिस कर दिया जाता है और अलुपालना ने होने पर जब्द कर लिया जाता है धन्यवाद